तो इस वाले टॉपिक पे आपने हद से ज़्यादा प्यार दिखाया था और ये बहुत ही ओवियस दोस्तों क्योंकि कौन नहीं चाहता आपने लो एंड फोन में हाइंड मोबाइल गेम्स को खेला बिना डानलोड किये और जब मैं लो एंड फोन की बात कर रहा हूँ मैं यह नहीं बोला कि 15-16 हजार वाले मिड रेंज फोन मैं बात कर रहा हूँ 5-6 हजार वाले फोन में भी आप लोग हाइंड गेम्स जैसे रिया लेसिंग 3, कारेक्स स्ट्रीट, स्योडी वार्जन मोबाइल, फ्रीफायर, फ्र रिसेंटली मैंने फांड आउट किया है और इसमें बहुत सारे अडिशनल फीचर्स मिलते हैं इससे पहले मैंने आपको सिर्फ एक एप की बारें बताया था जो मैंने अपने चैनल पर कवर किया था यहां पर मुझे एक दूसरा एप मिला है जिसमें बहुत सारे नए फीच क्योंकि बहुत लोगों को यकीन ही नहीं होता कि उनके 5-6000 वाले मुबाइल फोन में कैसे योडी या फिर 5-6GB वाला कारेक्स स्ट्रीट गेम रन करेगा वो भी हाइस्ट फ्रेम रेट और हाइस्ट ग्राफिक्स में तो इसका लॉजिक बहुत ही सिंपल है क्योंकि यहां प आपके फोन में स्ट्रीम होती है उसी सेम लॉजिक के साथ अगर आप देखियो तो आपका लॉडव गेमिंग कर रहे हैं गेम एकुली में कहीं और किसी और फॉन में रन हो रहा है आप बिसक्ली उसकी स्क्रीन को अपने फोन में कास्ट कर रहे हैं और गेम को कंट्रोल कर प highest frame rate 90 fps 120 fps पर चलाएए कोई दिक्कत नहीं है आप इवेन इसको highest graphics पर चला सकते हैं लेकिन आपके गेम की जो streaming quality अगर आप उसको increase करते हैं तब आपका data थोड़ा ज्यादा यूज होगा same example मैं देता हूँ YouTube वीडियो अगर आप 480p पर देखते हैं HD पर तो आपका कम data यूज होता है उसी वीडियो को अगर आप 2K पर देखें तब आपका ज्यादा data यूज होगा उसी तरीके से गाईज आप अपने गेम के इन गेम के जो settings और graphics settings उसको आप highest रख सकते हैं लेकिन streaming quality को अगर आप SD रखें तो सबसे अच्छा है या फिर अगर आपको कम data देना है तो आप SD quality भी रख सकते हैं जो 360p होता है तो अगर आप नहीं चाहते कि आपका daily data उतना ज्यादा यूज हो आप लोग गेम भी easily खेल पाए highest frame rate पे तो आप 360p पे चलाईए सबसे best option है यह अब चले हम लोग देखते हैं कि इस app कैसे setup करना है कैसे use करना है बहुत ही simple है लेकिन बहुत ही ध्यान से सारे steps को देखिएगा तो app को कैसे download करना है उसको बताने इस पहले मैं आप से चीज रिक्वेस्ट करना चाहूंगा प्लीज आप लोग इस वीडियो को अपने सारे उन दोस्तों साथ शेयर कीजिए जिनके पास एक low end device है फड़ा फट शेयर बटन पर क्लिकिए और अपने दोस्तों साथ शेयर जरूरी कीजिएगा तो सबसे पहले आपको as usual जाना है description मे and description में जाने के बाद आपको cloud moon app को download कर लेना है अब दिखे cloud moon app कुछी इस तरीके से उसका icon आपको दिखेगा आप लोग officially इसको download कर सकते हैं मेरे description से and आपको मेरे description से download करना है दोस्तों कि मैंने एक referral link दिया है जिससे अगर आप download करते है and then sign up करेंगे तो आपको free play time मिलेगा पड़ा फट मैं आपके सामने app को open करता हूँ यहां मैं screen recording को on करता हूँ जैसे कि मैंने आपको बोला कि आपको मेरे ही link से download करना है जो कि एक referral link है and then अगर आप उसमें open करेंगे app में sign up करेंगे तो आपको यहां देख सकते हैं 15 minutes का game time आपको मिलेगा जो कि एक free play time है मैंने यहां पर sign up कर लिया है and जैसा कि मैंने आपको वीडियो में पहले समझाया था आपको streaming quality मिलेगी जिसके बारे मैं आपको detail में आगे समझाऊंगा जब मैं आपको gameplay दिखाऊंगा तो सबसे पहले आप लोग देश सकते हैं आपको कौन कौन पर हैं आपको मिलेगा call of duty mobile, torum online इसके नीचे आपको roblox यहां पर आपको fortnight मिलेगा gentian impact मिलेगा जो one of the most high-end game है जिनकी style लगवग 16-20 GB है जिसको कोई सोच भी नहीं सकता कि अपने phone में चला पाएंगे even मैं भी अपने oneplus 11 में डरता होन सारे games को चलाने के लिए लेकिन आप लोग इसी games को अपने 10,000 वाले phone में चला पाएंगे जो कितनी बड़ी बात हुए आप लोग खुद सोचिए इसके लावब आपको इसमें mobile legends black cover e football 2024 pub g mobile free fire भी मिलेगा free fire max भी मिलेगा league of legends call of duty mobile arc survival evolved one punch man world super sus devil make cry का भी एक गेम है जो मैं suggest को आप लोग आपकोर्स वो भी एक open world game है आप लोग gameplay देख सकते हैं ऐस कुछ आपको यह गेम मिलेगा यह भी एक काफी बड़ा और काफी भारी भरकर गेम है इसको आप लोग ट्राइक कर सकते हैं यह मेरी personal suggestion है क्योंकि मुझे गेम काफी personally पसंद आया था इसके लावा EA Sports FC Mobile, Identity 5, Arena Breakout, Blood Strike, Dead by Daylight, Firelight 84 तो आप देख सकते हैं सारे ही high-end games मिलेंगे जो popular है play store पे अब खेलने के आपको simply इन पे click करना है लेकिन उससे पहले चली मैं आपको कुछ जरूरी चीज़े समझा देता हूं सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको 15-minute का game time तो मिलेगा जिसको आप easily use कर सकते हैं उसके लावा आपको यहाँ पर कुछ plans मिलेंगे अब आपको एक premium plan मिलता है premium plan से पहले standard plan के बारे मैं बता दूँ तो आपको एक महिने का यहाँ पर play time मिल जाएगा unlimited play time यह जो plan सबसे ज़्यादा अच्छा है 340 में अगर आप लोग एक महिने के लेते हैं तो आप लोग को एक महिने तक कोई disturb ने करेगा कोई भी mobile game आप खेलना चाहें complete करना चाहें तो बहुत काफी होता है एक महिना एंड यहाँ पर जो premium plan है इसमें बस एक चीज़ एड होती है कि यहाँ पर आपको HD streaming quality मिलेगी अब मैं आपको पहले ही समझाया है कि HD streaming quality में आपका internet जो uses है वो ज्यादा होता है तो यहाँ पर सबसे best है आप लोग 7-day ट्रायल या फिर आप लोग standard plan ले सकते हैं अगर आप लोग देख सकते हैं इविटेशन कोड जो मेरा personal invitation code है अगर आप बाइनाव पर क्लिक करें तो यहाँ पर एक invitation code डालने का option आएगा दोस्तो जैसे मैं हाँ subscribe पर क्लिक करता हूँ आप देख सकते हैं invitation code डालने का option आया है अगर बाइक करते समय आप लोग मेरा invitation code यहाँ पर डाल सकते हैं अब दोस्तो चलिए हम लोग gameplay के तरफ बढ़ते हैं मैं आपको on hand gameplay दिखाऊंगा साथी साथ सारी चीजें streaming quality in game assistant local keyboard के बारे मैं आपको समझाऊंगा कि यह क्या होता है चलिए हम लोग video में आगे बढ़ते है तो just for example यहाँ मैं एक game को start करता हूँ तो सबसे अच्छा option यही रहेगा कि मैं यहाँ पर directly gentian impact game को start करूँगा उससे पहले आप लोग streaming quality देख सकते हैं एक percent भी आप लोग नहीं बता पाएंगे कि यह game मैंने download करके चलाया है या फिर directly यहाँ पर मैं stream करना हूँ game को game खेलते वक्त आप लोग अपने google account से login करना पड़ेगा आप चाहे तो नय account बनाईए कोई भी account की दिक्कत इसमें नहीं आती अगर आपके पास कोई पुराना अपना खुद का account हो उससे भी आप login कीजिए कोई भी issue नहीं आएगा हम लोगा जेंशन इंपक गेम चल दहा है मैंने इसके जो starting के missions थे उसको skip किया था ताकि आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर मैं गेम को वह भी मैं आपको खेल के दिखा देता हूं for example आप मैं start करने जा रहा हूं free fire का original version और वह भी आप देखेंगे कि बहुत smoothly चलेगा यहाँ पर मैं free fire को start करता हूं and मेरे पास को free fire account नहीं तो मैं guest account से एक नए account बना के यहाँ पर login किया हूं और आप लोग देखेंगे कि free fire भी even एक battle royale game है आप लोग उसको बहुत smoothly खेल सकते हैं आपको ज्यादा कोई latency issues देखने को नहीं मिलेंगी काफी लोग सोच रहे होगे कि यह एक cloud gaming है तो आप guns fire करेंगे तो उसमें delay या lag देखने को मिलेगा ऐसा कुछ आपको देखने को नह आपको सकते हैं!